इस वक्त हम मवजूद हैं अखाडा प्रसत के राष्टी प्रवक्ता महंगौरी संकरदास जो हाली में प्रियाग में अखाडा प्रसत की बैठक हुई है समर्थन को बताया जा रहा है कुछ महंतों का उस पे उनकी आपत्ती है और वो विधिक कारवाई की मांग कर रहे हैं किस तरीके का उनकी आपत्ती हमोनी से बात करते हैं महंगौरी संकरदास से पच्चीश तारीक को यानि कल जो अखाडा प्रसत की तथा कथित कारकारणी का गठन किया गया है जिसमें आठ अखाडों के समर्थन की बात कही गई है ये हास्पद है जूटी है ब्रामक है इनोंने निर्मोही अखाडे और निर्मल अखाडे के समर्थन की बात कही है इनको लेकर के आठ खाडे होते हैं उनके हिसाब से तो निर्मोही अखाडे के स्रीमान राजिंदास जी है राम जी दास जी है और राजिंदास जी जो बीच तारीक को कारिकारणी गठीत हुई है उसमें म जस्विंदर सिंग जी सचीव है महांग्यान देव सिंग जी अध्यक्ष है उसके स्रीमान्त है तो इस प्रकार की जूटी बाते जो की गई है अल्पमत में उनकी जो कारकार्णी है और जैसा की आज से नहीं महांग्यान दाज जी जब अखाड़ा प्रसद के अध्यक्ष थे दरेन ग्री जी जब अखाड़ा प्रसद के अध्यक्ष थे तो चुनाओ बहुमत की आधार पर हुआ है तो इस नाते आज भी साथ अखाड़े महानिरवानी अखाड़े के रवीद्पुरी जी जो नौ निर्वाचित अखाड़ा प्रसद के अध्यक्ष है साथ अखाड़े आज भी उनके साथ में हैं ये जूटी बाते हैं ब्रामक बाते हैं जो आठ अखाड़ों की समर्थन की बात कही गई है क्या अब आपके तरब से कोई जो है विधिक कारवाई करने की तयारी है निश्चित रूप से अब जो अगली मीटिंग होगी उसमें इसकी चर्चा होगी और आवश्यक्ता होने पर विधिक कारवाई आवश्य की जाएगी तो ये थे अखिल भार्ती अखाड़ा प्रसद के राश्टी प्रवक्ता महन गौरी शंकरदास जो बता रहे हैं कि प्रयाग राज में जो अखाड़ा प्रसद की बैठक की गई कुछ महनतों का समर्थन हासिल बताया गया उससे वो हास्प्रत बता रहे हैं और अगली बैठक में विधिक कारवाई की भी तयारी कर रहे है महंत्र पाठी माई भारत अयुद्या